नमस्ते बच्चों, JCERT के डीजी स्कूल में आपका स्वागत है। बच्चों, आज हम तीसरी कक्षा की एक बहुत ही रोचक कविता जिसका नाम है पेड़, इसका हम अध्ययन करने जा रहे हैं। तो बच्चों, चलिए आप स्क्रीन पे देखिए, कविता की पंक्तियाँ कुछ इस प्रकार हैं। अगर पेड़ भी चलते होते, कितने मज़े हमारे होते, बाँध तने में उसकी रस्सी चाहे जहाँ कहीं ले जाते। बच्चों, आपका जो हिंदी पाठ्य पुस्तक है उसका नाम है भाषांजलि। इस भाषांजलि के पाठ संख्या छः पे आपको जाना है, जो कि आपके पृष्ठ संख्या चौंतीस पे है। तो चलिए बच्चों, इस रोचक कविता को हम लोग खूब अच्छी तरह से कंठस्थ करने का प्रयास करते हैं। अगर पेड़ भी चलते होते, यदि पेड़ चलते होते तो क्या होता? अगर पेड़ भी चलते होते कितने मज़े हमारे होते, यानी हम बच्चों की खूब मस्ती होती, पेड़ भी चलते और हम भी चलते, है ना। अगर पेड़ भी चलते होते कितने मज़े हमारे होते, बाँध तने में उसकी रस्सी चाहे जहाँ कहीं ले जाते। हम लोग क्या करते, इसके तने में रस्सी बाँध देते और जहाँ मन करता वहाँ इसे ले जाते। तो देखिए बच्चों, आपके लिए मैंने सुंदर सुंदर चित्र भी जुटाए हैं। अगर पेड़ भी चलते होते कितने मज़े हमारे होते, बाँध तने में उसकी रस्सी चाहे जहाँ कहीं ले जाते। बच्चों, आगे की जो पंक्तियाँ हैं उसे देखने से पहले इन चार पंक्तियों को हम लोग फिर से एक बार दोहराते हैं। अगर पेड़ भी चलते होते कितने मज़े हमारे होते, बाँध तने में उसकी रस्सी चाहे जहाँ कहीं ले जाते। आगे की पंक्तियाँ तो और भी रोचक है बच्चों। हम बच्चों को क्योंकि भूख बहुत ज़्यादा लगती है ना, तो देखिए आप ही से जुड़ी हुई कुछ पंक्तियाँ हैं। भूख सताती अगर अचानक तोड़ मधुर फल उसके खाते। मधुर फल माने बच्चों मीठा फल, है ना, पेड़ पे ही तो फलते हैं मीठे मीठे फल। तो भूख सताती अगर अचानक तोड़ मधुर फल उसके खाते, आती कीचड़ बाढ़ कहीं तो झट उसके ऊपर चढ़ जाते। देखिए, भूख सताती अगर अचानक तोड़ मधुर फल उसके खाते। देख रहे हैं बच्चों, मैंने जानबूझकर बड़े-बड़े अक्षरों में लिखा है कि ताकि आपको याद करना आसान हो जाए। आती कीचड़ बाढ़ कहीं तो झट उसके ऊपर चढ़ जाते।
अब आगे की पंक्तियाँ बच्चों, जहाँ कहीं भी धूप सताती, हाँ धूप तो खूब सताती है, तो जब धूप सताती तो हम लोग क्या करते हैं, पेड़ों के नीचे जाते हैं, आराम करते हैं, है ना। गांव में तो बहुत सारे पेड़ होते हैं और उसके नीचे आराम करना हमें बहुत अच्छा लगता है। तो जहाँ कहीं भी धूप सताती, इसके नीचे झट सुस्ताते। देखिए बच्चों कितनी कड़ी धूप है, है ना। जहाँ कहीं भी धूप सताती, इसके नीचे झट सुस्ताते, जहाँ कहीं वर्षा हो जाती, उसके नीचे हम छिप जाते। बच्चों बहुत मूसलाधार बारिश में तो पेड़ के नीचे भी हम लोग भीगते हैं, लेकिन हल्की बारिश में हम लोग हमें पेड़ बचा लेते हैं, है ना। तो और आगे बच्चों हम लोग इस कविता को की जो कुल बारह पंक्तियां हैं उन बारह पंक्तियों को एक बार फिर से दोहराते हैं और आपको भी मेरे साथ साथ दोहराना है। चलिए, अगर पेड़ भी चलते होते, कितने मजे हमारे होते, बांध तने में उसकी रस्सी, चाहे जहाँ कहीं ले जाते, भूख सताती अगर अचानक, तोड़ मधुर फल उसके खाते, आती कीचड़ बाढ़ कहीं तो झट उसके ऊपर चढ़ जाते। जहाँ कहीं भी धूप सताती, इसके नीचे झट सुस्ताते, जहाँ कहीं वर्षा हो जाती, उसके नीचे हम छिप जाते। तो ये कुल बारह पंक्तियां हैं बच्चों, इन्हीं बारह पंक्तियों को आपको याद करना है। तो निश्चय ही बच्चों आप इन बारह पंक्तियों को याद कर लेंगे और घर में अपने माता पिता भैया दीदी को आप इसे सुनाएंगे, है ना। और विद्यालय खुलने पर आप अपने शिक्षक को भी सुनाएंगे, बताएंगे कि विद्यालय भले ही बंद थे लेकिन आपको ये कविताएं जो हैं याद हो गई हैं, है ना। तो इसे लय के साथ आपको गाना है और पूरे मन से इसे याद भी करना है, है ना। तो ठीक है बच्चों, इसे आप अच्छी तरह से याद कर लेंगे। जोहार बच्चों, जय हिंद बच्चों।